हालो इस्टुएंट्स आज हम दिखेंगे सिर्लेजन का लास्ट रूल and that is called complimentary pair मैंने आपको फॉस्स टू वीडियो में यह बता आया है कैसे tick and cross define करते हैं कैसे rules of deduction था और आज हम दिखेंगे rules of deduction part 2 में complimentary pair वाले question जहां पे either or options follow होते हैं so let's start with the complimentary pair देखो इसमें statement क्या करा बच्चे when there is no definite conclusion is drawn from the given statement then conclusion given in the option forms a pair of a statement which are complimentary to each other that is only one of the statement will be true at one point of time देखो इसका क्या मतलब है complimentary pair का मतलब होता है कि one at a time देखो जब कभी भी statement जो given है question में उसके basis पे अगर आप कोई definite conclusion नहीं draw कर पा रहे हो तो सिधे switch कर जाओ options पे और options में कुछ ऐसे pairs मिलेंगे जो आपस में complimentary होंगे और maximum time यह वाले pairs होते हैं जो complimentary pair create करते हैं जैसे ए और और टाइप मिलकर complimentary pair बनाता है आई और ओ और और यह थ्री पेर्स आपको complimentary pair बनाएंगे और यह आपको कहां मिलेंगे options में मिलेंगे जब कोई भी definite conclusion आप रहा नहीं कर पा रहे हो इसको हम एक example के थुरू और detail में elaborate करते हैं मालो एक question यह है बच्चो यहां पर statement क्या given है some sweets are chocolate some chocolates are mint some means are food and some food is diet आपको याद हो मैंने आपको पूरे detail में बताया था टिकन क्रॉस में तो यहां पर सारे statement सम वाले हैं तो obvious ही बात है सभी term पर क्या आएगा क्रॉस आएगा तो sweets पर पर भी क्रॉस होगा बच्चे चोकलेट पर भी क्रॉस मिंट पर भी क्रॉस मिंट क्रॉस क्रॉस और क्रॉस मैंने आपको रूल्स बताया था कि एकर सारे statement particular है तो answer भी कैसा होगा particular होगा और positive statement है तो answer भी positive तो अगर आप ध्यान से देखोगे उस rules का तो option number one और two तो clearly संभव नहीं है अब option number three और four हो सकता है इन इन सभी statement को आपस में merge करने के बाद किसी को भी दो statement को merge करो answer नहीं आएगा तो हम यह चेक कर देते हैं कि क्या three और four किसी statement का reverse statement तो नहीं है तो यहाँ पर में sweets और यहाँ पर तर्म है diet तो sweets और diet किसी एक term में statement में आया ही नहीं है अगर यहाँ पर sweets है तो obviously बात है diet फूर्थ में है तो वन और फोर्थ को तो हम मिला कर कभी आंसर निकाली नहीं सकते तो हम यह भी बहुत सकते हैं कि थर्ड वाला भी वैलिड नहीं है अगर हम फूर्थ कहन स्थ करें तो यहां पर बच्CE क्ढकलोगे थो में और फूर्ड किस वाले में αλλά करो तो सारे टर फोंद है और वैसे भी four terms है तो इन दोनों को मिला कर भी आंसर नहीं आएगा और यह भी reverse statement नहीं है तो यह भी संभव नहीं है लेकिन complementary pair का concept क्या कहता है बच्चे कि अगर statement के through अगर कोई भी definite conclusion नहीं आ रहा है तो आप सिधे jump कर जाओ option पे अगर आप option देखोंगे first और third को no sweets are diet और some sweets are diet अगर इन दोनों statement को देखोंगे बच्चे तो यह एक time पे कोई एक ही statement follow हो सकता है अगर आप थोड़ा सा little bit when diagram का यूज करो little bit help समझने के लिए तो अगर देखोंगे यहां पे sweets को बनाओगे ऐसे और diets को बनाओगे ऐसे यह था यह दोनों क्या होंगे अलग अलग और सम स्वीट सा diet बनाओगे तो या तो interference होगा या कुछ और होगा तो अगर यह दोनों विंड डाइग्राम अलग है तो यह गलत हो जाएगा कभी तो मानते हो स्वीट साड़ाइट है तो अब्यसी बात है थर्ड वाले को कभी बोली नहीं सकते हो कि ट्रू हो तो यह क्या हो जाएगा गलत हो गया तो इसी को बोलते हैं बच्चे कॉम्प्लिमेंटरी पेयर एक ऐसा पेयर मिलेगा आपको कंक्लूजन में जो एक समय में कोई एक ही ट्रू होगा और वैसा वर्सा अगर फॉस्ट ट्रू है तो सेकेंड गलत है और अगर सेकेंड ट्रू है तो फॉस्ट गलत है तो इसको बोलते हैं कॉम्प्लिमेंटरी पेय अब इसको आप पहचानोंगे कैसे, तो पहचानने का बेस तरीका क्या है, सबसे पहले statement को देखो, statement से क्या कोई definite conclusion आ रहा है क्या, नहीं आ रहा है, अगर definite conclusion नहीं आ रहा है, तो सबसे पहले सीधे jump कर जा, conclusion में, और conclusion में ये देखो, कि कोई भी pair है क्या, इस तरह का, AO, IO, और IE, ये है क्या, अगर इस तरह का pair involved है, तो कहीं न कहीं है complimentary pair वाला case बनाएगा, जैसे, first statement कैसा था, no sweets are died, तो ये कैसा statement था, बच्चे, E type था, बोलो हाया न, और third statement देखोगे तो क्या है, some sweets are died, तो ये कैसा है, I type, तो I और E मिलकर हमेसा क्या देते है, complimentary pair देते है, तो ये ब conclusion में, statement में नहीं, conclusion में देखना है, मैंने five star इसलिए बना कि ये बहुत important है, आप इसे quickly judge कर पाऊगे कि ये complimentary pair बनाएगा, नहीं बनाएगा, एक और भी important point है कि complimentary pair, same term होगा, जैसे, इसका क्या मतलब है, कि sweets है और diet था, तो obviously बात है, जो complimentary pair बनेगा, उसमें भी same term होना sweets और diet, अगर आप different term लोगे, तो ये complimentary pair नहीं बनाएगा, तो बच्चों जब कभी भी आपको complimentary pair के case को discuss करना है, तो आपको दो चीज़ का ध्यान रखना है, वो क्या, सबसे पहले statement को देखो, statement से अगर कोई definite conclusion नहीं आ रहा है, definite conclusion नहीं आ रहा है, तो सिधे jump करोगे कहाँ प given पर जाओ गया, और वहाँ पर जो भी cases आ रहा है, जो pair of statement complimentary pair बना रहा है, AO, IO और IE टाइप से, उसको देखोगे कि क्या इस तीनों में से कोई pair बन रहा है क्या, इसको दिखने के लिए सबसे important point क्या है, कि ये जो दो statement होगा, वो same terminology पर होगा, different terms पर नहीं होगा, so this is the case of complimentary pair इस वीडियो में बच्चे मैंने आपको rules discuss करा है, next video में मैं cellulism के बहुत सारे questions लेकर आऊँगा, जहां पर आपको easy से लेकर difficult questions दखोंगे, so thanks for watching the video, if you like my video, please like, share and subscribe my channel and also share with your friends and family, thanks for watching the video